कोईशन नमबर 47 सबसे पहले इसके अंदर देखें मेन पॉइंट एक क्रेडिटर वाला है जो की थोड़ा सा यूनिक पॉइंट है और कोईशन आपको 31st मार्च 2019 के लिए प्रिपेर करना है और हमेशा रिसिप्ट और पेमिंट देगा तो आपको याद रखना है हमेशा कि जो हमें रिसिप्ट और पेमिंट देगा तो रिसिप्ट और पेमिंट के अंदर आपकी कितनी इंफोर्मिशन गीवन हो सकता है आपको प्रॉपरली तो यहाँ पे आपको चारों इंफोर्मिशन मिलेगा एसेट भी होगा इसके अंदर एक्सपेंस भी होगा इसके अंदर लाइ और liability और income always आपको receipt side में मिलेगा except cash balance cash balance तो आपको debit में भी मिलेगा और credit में भी मिलेगा लेकिन आप receipt payment करोगे तो जब कभी भी receipt payment side में आप देखोगे तो या तो asset होगा या expense होगा income नहीं हो सकता वहाँ पे अगर आप आते हो यहाँ पे payment receipt side में तो liability होगा या फिर income होगा generally हम पहले receipt side से start करते हैं तो receipt side में अगर हम करेंगे तो हमारा mind कहां concentrate होना चीए या तो होगा income या होगा liability अगर income हुआ तो income and expenditure में लाइबिलिटी हुआ तो कभी opening का liability नहीं हो सकता इसमें हमेशा होगा normally maximum case है कि आपका किसका होगा closing का सिर्फ subscription को छोड़ कर हो सकता है ऐसा चलिए question में balance bd देता है cash at bank एक लाग चालिस हजार cash at bank एक चालिस तो यह opening balance होगा और इसको balance bd के जगए opening balance भी बोला जा सकता है तो यह opening balance है तो opening balance sheet के asset में आ जाएगा आपका cash balance और amount given है हमें question में एक लाग चालिस अजार ठीक है ध्यान देना है आपने noting अभी नहीं करना बिल्कुल भी इसके बाद donation है इस donation के आगे कोई purpose नहीं है नौर्मली सिर्फ donation बोल रहा है तो इसे हम journal donation मानके कहां दिखाएंगे income side में by side में donation and donation जो आएगा वो 50,000 आएगा हाँ आगे इस पर adjustment हो सकता है कई बार इस पर क्या बोला होता है के 10% donation to be capitalized तो इस capitalized मतलब कहने का है अगर 10% donation capitalized के लिए बोल दिया जाए तो 5000 यहां पर मत दिखाओ यहां सिर्फ दिखाओ 45,000 और जो 5000 capitalized है उसे कहां दिखा दो liability side में ठीक है नहीं जब कभी भी capitalized capitalized ना बोल के ऐसा ही बोल सकता है 10% donation for building purpose तब भी आपका क्या होगा capitalized ही होगा ठीक है इस question में हाला कि नहीं बोला लेकिन इस तरह की question exam में देखने को मिलेगा अब यह subscription एक लाग बीस अजार देता है आपको तो subscription तो income side में लिखेंगे और जो subscription एक लाग बीस अजार है यहां पर ना तो year wise है ना ही यहां पर मैंने देखा अभी कोई member भी नहीं given तो यह total subscription first case है करा था हमने first case अब इसके closing वाले को ध्यान से देखना पड़ सकता है मैं इसके बाद कहता है entrance fees 10,000 तो मैं यहां पर entrance fees लिख देता हूं अब entrance fee अगर examiner बोलता भाई इससे capitalize करो तो इसको हम income and expenditure में ना दिखाके हम दिखाते liability side में ठीक है अगर होता life membership fee तो question में बोले चाहे ना बोले हम directly दिखाते कहां पर liability में ठीक है इसके बाद interest on investment interest on investment 1000 तो interest income है 1000 हमेशा याद रखना जब कभी investment पर interest होगा तो उस पर hidden adjustment होता है अगर आगे percentage मिल जाए तो उस पर हमें calculation करना ही करना पड़ता है इस तो मैंने इसे अंदर लिखा है इसके बाद interest receive from bank normal income है bank से मिला है तो इधर लिख देता हूँ buy side में buy interest receive from bank 4000 इसके बाद sale of old newspaper old newspaper हमारा assets नहीं है normal खर्चा है तो जितने का बेचा जाएगा सारा income है और जितने का खरीदा जाएगा सारा expense है इसमें कोई book value वाला concept नहीं है तो by sale of old newspaper और यह 500 रुपय का बिख गया इसके बाद देता है sale of drama tickets अगर आपको donation मिलता donation for drama और यहां लिखा था sale of income आया है drama हमारा income होगा by sale of सबसे पहले salary की बात करते हैं तो salary हमें given है यहां पर और salary amount है हमारा बीस हजार रुपय ठीक है salary बीस हजार है तो expense है तो two salary इसके बाद आगे देता है repair expenses इस पर भी कोई adjustment नहीं है पांच हजार इसके बाद furniture यह assets है तो हमेशा याद रखना जो भी assets होगा closing से related होगा furniture given हमें 60,000 इसके बाद given हमें miscellaneous expenses इस पर adjustment है तो मैं inside लिखूँगा miscellaneous expense छोटे मोटे खर्चे होते हमारे जैसे century expense होता है इसे type का investment asset है और investment कितने का है हमारा साथ हजार का इस पर भी adjustment है बाद में देखते हैं insurance premium इस पर भी adjustment है तो inside लिखेंगे insurance पर कितने का है 2000 इसके बाद आ गया billiard table बियार टेबल क्या होता है आपका एक assets होता है ठीक है तो इसे हमें balance sheet के assets में लिखना पड़ेगा 80,000 billiard table 80,000 अब इसके बाद आगे देता है पेपर इंक पेपर पे जो भी इंक वगेरा stationary एक तरीके से amount आगया आपका 1500 इसके बाद है drama expense और drama expense है हमारा बर्लो बर्लो आ रहो आ रहो आ रहो ड्रामा expense 5000 अब balance cd 98 500 कहां जाएगा balance cd 98 यहां तक देखो कोई doubt आगे adjustment पढ़ते हैं क्या कहता है subscription area for the year ended 31st March कहता है for the year ended 31st March इसी साल का पूरा हमारा है 9,000 और subscription advance year ended 20, 3500 तो कहता है इस साल का बाकी है आपका 9,000 और अगले साल के लिए भी हमारा दे रख़ा है तो एक तो minus एक तो plus हो जाएगा closing और double entry assets में और एक minus हो जाएगा advance कितने हैं 3500 और ये liability में चले जाएगा clear first adjustment complete अगर opening outstanding होता तो उसको भी add कर देते हैं closing outstanding होता उसके तरीके से करते हैं miscellaneous expense sorry insurance premium outstanding insurance premium outstanding insurance premium 400 रुपे का है तो insurance में add होगा लेकिन अगर यही opening होता ना तो minus हो जाएगा हमेशा याद रखना जो पिछले साल का होता है वो reverse हो जाता है जैसे इस साल का outstanding add होता है तो लेकिन अगर पिछले साल का outstanding होआ तो उल्टा हो जाएगा minus हो जाएगा इस साल का prepaid क्या होता है माइनस लेकिन अगर वही पिछले साल की में बात करूँ तो क्या हो जाएगा वो प्लस हो जाएगा यह simple सा point आप subscription और expense पे भी apply कर सकते हो amount कितने का था 400 second entry चला जाएगा आपका यह outstanding है तो liability में premium और 400 रुपे premium चला गया 400 ठीक है अगले point पे चलते हैं miscellaneous expense prepaid 900 रुपीज इसी साल का है year तो नहीं लिखा तो हमें अजम्शन लेते हैं इसी साल का है तो miscellaneous expense prepaid है तो less prepaid कितने का है और second entry बताओ assets में आगे देखते हैं क्या कहता है 8% investment पे 5 month का आपका interest accrued है यहाँ पे accrued कहने का मतलब देखो दो तरीके से यह देता है एक बोल सकता था हमारा 8% investment है ऐसे situation में हम क्या करते पूरे साल का 8% या date के according इस पे interest निकालते और कितना receive हो चुका है उसमें से minus plus करके हम accrued interest निकालते तो यहाँ पे अगर हमें सिर्फ 8% देता वो 5 month है और accrued की बात नहीं कहता तो मैं क्या करता 80,000 पे 8% निकाल लेता जो कि 6400 आ रहा था 6400 में से हम क्या करते है 1000 minus करके 5400 accrued income के नाम से हम दिखा देते हैं question में दूसरा क्या हो सकता है question में जैसे इसमें कहा है कि 5 महने का क्या है accrued है question में देखो क्या कहता है 8% investment accrued on investment for 5 month 5 महने का accrued है तो यह जो भी बता रहा है वो minus plus करके accrued है receive हो चुका है उसके बारे बाद बता रहा है वो 5 महने का और accrued है तो अगर मैं 5,000 का 80,000 पर निकालू और rate है 60 है सॉरी 60,000 पर 8% निकालू 5 महने का तो यह आता है 2,000 5 महने का कितना आ रहा है हमारा लेकिन कुछ student क्या कर देते हैं गलती कि सर 5 महने का बागी 2 आया एक तो receive कर ही चुके हैं तो एक हजार कर देते हैं वो तब होता जब आपको मन्त नहीं देता एक रूड का वो बोलता सर्फ के hidden adjustment के case में लगाते हैं बोल देता 8% investment है that's it investment taken on this date 8% investment तब वो minus plus करते हैं अब हमारा calculation से 2000 आ रहा है यह पूरा का पूरा 2000 एक रूड है इस पूरे के पूरे को एक रूड को हम यहां कर देंगे 2000 यह गलती मत करना के 2000 टोटल बन रहा है तो 1000 पिछला minus कर देंगा ऐसा नहीं है कैसे पता चलेगा अगर बोलता एक रूड इंटरस फोर 6 मन्त सारबाकी है पहरे रिसीव कर लिया उसको छोड कर बता रहा है एक्जामनर लेकिन अगर बोलता के 8% investment taken on this date तो फिर हम 8% निकालते उसमें कितना मिल चुका है फिर balancing हम calculation करके क्या निकालते accrued निकालते जो ज़्यादा से ज़्यादा question में आपने देखा हुआ है तो accrued है और accrued interest यहाँ जाएगा 2000 रुपे ठीक है समझ में आई यह point इसके बाद बिल्याद table costing 3 lakh were purchased during last year 220 were paid for it पिछले साल मैंने बिल्याद table कितने का खरीदे था 3 lakh का तो opening में होगा हमारा बिल्याद table जिसमें से payment कितना हो चुका था 2 lakh 80,000 2 lakh 20 का payment हो चुका तो पिछले साल liability होगा ठीक है पिछले साल liability होगा अब देखो आपने इस साल बिल्याद table का 80,000 रुपे payment side में दिखा ठीक है नहीं यह देखो मैं सबसे पहले यहाँ पर बताऊँगा पिछले साल अगर मैंने 3 का खरीदा था और 2 बीस अगर मैंने payment कर दिया था तो simple सा है कि पिछले साल के assets में तो 3 lakh दिखाएंगे अगर 2 बीस payment किया है तो 80,000 रुपे पिछले साल का बाकी होगा जो की कहां दिख रहा होगा liability में जब इस साल आगे तो payment करोगे नहीं करोगे तो इस साल हमने देखा कि payment side में 80,000 का billiard table है तो ये payment पताएं क्या हो रहा होगा last year का इसने creditor paid किया होगा इसका मतलब ये है अगर मैं 90,000 का payment करता तो 10,000 का और billiard table खरीदा है और 80,000 पिछला payment किया है तो यहाँ पे ये 80,000 नहीं आना चाहिए कैसे पता चला इस adjustment को देख के अगर ये adjustment नहीं होता तो हमने जो 80,000 लिखा बिल्कुल सही था उसमें कोई गड़बड़ी नहीं थी तो इसका मतलब अब पिछले साल अगर billiard table एक 3,000,000 का है तो इस साल भी billiard table होगा हमारे पास कितने का 3,000,000 रुपे का ठीक है क्या liability में मुझे ये वाला creditor दिखेगा वो payment हो चुका है इसी साल payment किया तो वो तो liability नहीं बचेगा बाकि आप लिखना चाहते हो तो creditor 80 minus में 80 करके यहाँ पे zero balance कर सकते हो दिखाने के लिए तो last year से connected था यह 80,000 का main point इसके अंदर यह था इसके बाद आगे कुछ भी नहीं कहता आगे आपको simple सिर्फ totaling का process करना है ठीक है एक तो interest वाला point इसमें main रहा एक billiard table का तो सबसे पहले हमें balance sheet को close कर देते हैं चलो एक चालिस चार लाग चालिस अजार ओपनिंग balance sheet बनाने को कभी भी examiner नहीं बोलेगा बनाना पड़ेगा आपको 360 और यह capital आ गया 360 ठीक है यहाँ से surplus या deficit निकाल लेते हैं ठीक है एक बीस माइनस में 9000 सरी एक बीस प्लस में 9000 माइनस में 3500 cross verify करते रहना है आपने इधर आ जाएगा माइनस का 40 100 आ गया इधर 2400 depreciation वगरा है किसी पे नहीं है अगर depreciation होता तो यहाँ से माइनस करते हैं और second entry दिखा देते हैं income and expenditure में तो पचास अजार एक पच्चिस पांसो दस हजार और यह आ जाएगा 3000 2500 माइनस करते हैं 20,000 और यहाँ आ गया तू साइड में शर्प्लस यह बैलेंसिंग फिगर हैं और यहाँ आ गया सर्प्लस माइनस में प्लस तीन साथ बस इसे टोटल करना है 153 तो इसमें एक हमने पांच मैंने का आउट्सेंडिंग देखा उसके बाद आगेगा पॉइंट एक था बिल्याट टेबल का सारे कोशन आपका इसी तरीके से होगा इसमें एडजस्मेंट क्या हो सकता है सब्सक्रिप्शन पर नीचे हो सकता है एक कंज्यूम वाला इसके अंदर एड़ हो सकता है कंज्यूम के अंदर हमें कंज्यूम कब निकालना होता है स्टॉक पर जब ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस दे रखा हो तो अगर सिर्फ दे रखाऊ स्टेशनरी पर्चेस डारेक्ट डाल दो उसमें कुछ भी नहीं करना आपने ठीक है तो नोट करिए फटा फट